Hello friends, welcome to knitting tutor. आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ ये डबल कलर का डिज़ाइन। देखिए बहुत ही प्यारा सा डिज़ाइन है ये, इसको आज हम बनाएंगे। आठ फंदों का डिज़ाइन है ये, यानी कि हम इसमें एट के मल्टीपल और प्लस थ्री फंदे इसमें डालेंगे तो ये आराम से बन जाएगा। और इधर उधर साइड में लेने के लिए आप एक एक फंदा भी ले सकते हैं, आप दो दो फंदे भी ले सकते हैं बिना बुने जो हम लेते हैं ये। उसके लिए डिज़ाइन के फंदे होंगे एट के मल्टीपल, यानी एट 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 और फिर फाइव, इस तरह से हम इसके फंदे लेंगे। तो देखिए ये हम बनाना शुरू करते हैं। इसको मैंने यहाँ एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, ये एट के मल्टीपल में हमारे सोलह फंदे हो गए, प्लस थ्री फंदे हो गए, ये हमारे डिज़ाइन के फंदे हैं, और दो फंदे ये एक्स्ट्रा हैं। एक फंदा हम इधर लेंगे बिना बुना और एक फंदा हम इधर लेंगे। जब आप बॉर्डर कर लें, चाहे आप किसी भी तरीके का बॉर्डर करें, बॉर्डर करने के बाद दो सिलाई एक सादी बुनेंगे हम, एक एक सीधी सिलाई और एक उल्टी सिलाई, और उल्टी सिलाई से हमें ये डिज़ाइन बनाना है। देखिए उल्टी सिलाई से शुरू करेंगे हम ये डिज़ाइन। पहली सिलाई हम सेकंड कलर से पूरी उल्टी बना लेंगे। यहाँ से ये लेते हुए हमें कोई भी फंदा कहीं कोई डिज़ाइन का नहीं बनाना है, इसमें पूरी सिलाई हमें उल्टी बना लेनी है। ये हमने उल्टी सिलाई कर ली कंप्लीट। अब आ गए हम सीधी सिलाई पर। सीधी सिलाई पर हमें ये वाला फंदा बिना बुना लेना है, जो एक्स्ट्रा फंदा है हमारा। अब हम डिज़ाइन के फंदे बुनेंगे। एक दो तीन, तीन फंदे सीधे बुन लिए, धागा आगे लेंगे। एक दो तीन चार पाँच, पाँच फंदे हो गए, धागा पीछे ले लेंगे। ये हमारा डिज़ाइन हो गया, यानी पांच फंदे उल्टे बुन लिए और तीन फंदे सीधे बुन लिए, ये एक डिज़ाइन हो गया। अब फिर से तीन फंदे सीधे, एक दो तीन, और धागा आगे करके एक दो तीन चार पाँच, ये हो गए पांच फंदे। ये हमारा दूसरा डिज़ाइन हो गया। आठ फंदे ये हो गए, आठ ये हो गए। अब हमें यहाँ से ये दोनों साइड से एक ही तरह से दिखाने के लिए हमने तीन फंदे यहाँ एक्स्ट्रा लिए हैं एट के मल्टीपल के बाद, तो ये तीन फंदे हम सीधे बुनेंगे।
और ये फंदा भी हम ऐसे ही बुन लेंगे। यहाँ से हम शुरू करेंगे वाइट कलर। ये हो गई हमारी सीधी सिलाई। अब हम उल्टी सिलाई पर आ जाएंगे। दो सिलाई हमें ब्लू से करनी है और छः सिलाई हमें वाइट से करनी है। तो देखिए अब दो ब्लू की हमारी दो सिलाई हो चुकी हैं कंप्लीट। पहली सिलाई हमने पूरी उल्टी बुनी और दूसरी सिलाई में हमने तीन फंदे सीधे, पांच उल्टे, तीन सीधे, पांच उल्टे, इस तरह की पूरी सिलाई करनी है आपके पास जितने भी फंदे हों। यहाँ से हम शुरू करेंगे वाइट कलर। ये पहला फंदा हमारा जो है ये बिना बुना लेने के लिए है, जो हम एक्स्ट्रा फंदा है हमारा, इसको तो हम बुन लेंगे। उसके अगले हमें तीन फंदे, एक दो तीन, ये तीन फंदे बिना बुने लेने हैं। और जो हमने सीधी साइड से उल्टे बुने थे वो पांच फंदे हमें बुनने हैं। और जो सीधी साइड से यहाँ से हमने जो फंदे सीधे बुने थे उनको हमें बिना बुना लेना है और जो हमने उल्टे बुने थे वो हमें बुन लेने हैं। यानी कि हमने तीन फंदे सीधे बुने थे तो तीन फंदे हमने बिना बुने ले लिए, पांच फंदे उल्टे बुने तो ये पांच फंदे हमने यहाँ बुन लिए। अब फिर से वही तीन फंदे सीधे आ गए हमारे, तो इनको भी हम बिना बुना ले लेंगे और फिर पांच फंदे वाइट से बुनेंगे। देखिए फिर से ये तीन फंदे बिना बुने लेंगे और एक फंदा बुन लेंगे। देखिए ये दोनों साइड हमारा एक्स्ट्रा फंदा है और बाकी फंदे हमारे ये डिज़ाइन के हैं। अगली सिलाई पर आ गए, दूसरी सिलाई है ये। पहला फंदा हम ऐसे ही बुनेंगे, एक दो तीन, ये फंदे हम बिना बुने ले लेंगे। जो हमने ये बुने थे तीन पांच फंदे सीधे, ये हमें उल्टी साइड से उल्टे बुनने हैं और सीधी साइड से सीधे। इसके बाद ये दूसरी सिलाई है हमारी वाइट कलर की, जो हमारे ये सीधे फंदे जो हमने उल्टी सिलाई में भी बिना बुने लिए, सीधी सिलाई में भी बिना बुने लेने हैं। पांच फंदे सीधे बुन लेंगे, फिर ये तीन फंदे बिना बुने ले लेंगे और एंड का फंदा भी बुन देंगे। ये हो गई वाइट कलर से हमारी दूसरी सिलाई। अब आएंगे हम तीसरी सिलाई पर। ये हमने पूरी सिलाई कर ली इस तरीके से। जो सीधे फंदे थे वो बिना बुने लिए, जो उल्टे फंदे थे उनको हमने बुन लिया। दो सिलाई हो गई, ये दोनों सिलाई में हमने ये फंदे बिना बुने लिए हैं। अब आ गए हम तीसरी सिलाई पर। तीसरी सिलाई भी हमें ये ऐसे ही करनी है। वाइट की जो तीसरी सिलाई है वो भी हम इसी तरीके से करेंगे। जो ये फंदे हैं, ये मैंने गलत बुन दिया, इस तरह से ये वाइट फंदा पहले बुन लेंगे, ये वाले तीन फंदे हम बिना बुने लेंगे और बाकी के फंदे हम बुन देंगे। ये वाली सिलाई भी हमें इसी तरह से करनी है।
फिर ये वाला फंदे तीनों बिना बुने लेंगे, बाकी फंदे वाइट बुनेंगे। और जो तीन फंदे हैं ये बिना बुने लेंगे, एंड का फंदा हम बुन देंगे। अब आ जाएंगे हम इसकी चौथी सिलाई पर। देखिए चौथी सिलाई, पहला फंदा हम बिना बुना ले लेंगे, ये वाला फंदा बुनेंगे एक और ये बुनेंगे दो। फिर हम इन फंदों को पलटेंगे। तो देखिए ये वाला फंदा हमें इस तरफ लाना है, तो हम पहले ये फंदा बुनेंगे यहाँ से और फिर ये वाला फंदा बुन देंगे। ये हो गया, ये हमारे इधर पलट गया, ये देखिए फंदा। अब हमें बीच में एक, दो, तीन, तीन फंदे सीधे बुन लेंगे। और ये देखिए ये आ गए हमारे, ये वाला फंदा हमें इस तरफ लाना है इसके। अब इसको हम ऐसे भी बुन सकते हैं, यहाँ से पहले ये वाला फंदा बुन लेंगे और फिर ये वाला फंदा बुन लेंगे, और चाहे तो इसको पहले पलट लें और उसके बाद बुन लें। एक फंदा ये बुन लिया, ये वाला फंदा हमें इधर लाना है, यानी अगर लेफ्ट लाना है तो पीछे की तरफ से बुनेंगे दूसरा फंदा पहले, और अगर इसको राइट लेके जाना है तो आगे की तरफ से बुनेंगे। तो ये हमें लेफ्ट में लाना है, तो यहाँ से फंदा एक बुनेंगे, निकालेंगे नहीं सिलाई में से फंदा, और दूसरा भी बुन लेंगे, दोनों फंदे सिलाई से निकाल देंगे। ये बुन लिए हमने। अब तीन फंदे सीधे बुनेंगे। देखिए यहाँ से हम आप इसको ऐसे भी बुन सकते हैं, जैसे हमने यहाँ पलटा वैसे भी पलट सकते हैं, और जैसे यहाँ ये फंदा निकाल लिया सिलाई में से, ये इस तरह से लेके आगे ले लिया, और ऐसे भी हम बुन सकते हैं। यहाँ से फिर ये वाला फंदा बुना, ये भी ऐसे ही बुन लिया और ये भी ऐसे ही बुन दिया। साइडों के हमें एक फंदा इधर और एक ये वाले का इधर पलटना है, और बाकी के दो फंदे ऐसे ही बुन लेने हैं, और बीच वाले में एक फंदा इधर पलटना है और एक फंदा इधर पलटना है, यानी तीन के अब ये पांच हो जाते हैं इस तरीके से। यहाँ से हम अब हमें यहाँ ये देखिए दो तीन सिलाई हमें यहाँ ये इसकी बुनेंगे हम सिर्फ वाइट की। ये हमारी पहली सिलाई है। तीन सिलाई हम कम से कम बुन लेंगे, तीन से चार सिलाई इसकी, या दो सिलाई बुन लें, ये आपकी चॉइस है।
ये हो गई हमारी उल्टी सिलाई। अब आ जाएंगे हम सीधी सीधी सिलाई पर। सीधी सिलाई भी हमें ऐसे ही बुन लेनी है। ये हो गए जाएंगी दूसरे दो सिलाई। इसके बाद हम फिर ये उल्टी सिलाई से डिज़ाइन शुरू करेंगे। यही डिज़ाइन है हमारा, इसी को आपको बार बार रिपीट करना है। जो मैंने ये दो सिलाई की हैं लास्ट में वाइट की, आप चाहें तो चार सिलाई कर सकते हैं, आप चाहें तो छः सिलाई कर सकते हैं। जितना गैप आप इसको देना चाहें वो आप दे सकते हैं। ये डिज़ाइन हो गया हमारा कंप्लीट। दो सिलाई हमने ब्लू से बनाई और छः सिलाई हमने वाइट से बनाई, तो यानी आठ सिलाई में हमारा ये डिज़ाइन कंप्लीट हो गया। आठ फंदे आठ सिलाई का डिज़ाइन है ये। यही डिज़ाइन हमें बार बार रिपीट करना है। और ये देखिए आप ये गैप देख सकते हैं कितना गैप है। ये हमने डिज़ाइन कंप्लीट करने के बाद दो सिलाई का गैप किया है। अगर आप चाहें तो चार सिलाई या छः सिलाई का भी गैप कर सकते हैं। उम्मीद है आपको ये समझ आ गया होगा। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें और मेरा चैनल सब्सक्राइब करें। Thank you.